हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ रसगुल्ले, जिसके लिए मैंने दूध को फाड़ने के लिए दो नींबू का यूज़ किया है। नींबू का रस में हमने थोड़ा सा पानी मिलाया है और उबलते हुए दूध में हम इसे धीरे धीरे करके मिलाएँगे ताकि हमारा छेना रेडी हो सके। देखिए छे, छेना और पानी दोनों अलग अलग हो गया है। अब इसे हम एक साफ़ सूती कपड़ा में छान लेंगे और इसे हम ठंडे पानी से अच्छी तरह से धोएँगे ताकि नींबू का इसमें फ्लेवर ना आए। और हम छेना में पानी बहुत अच्छी तरह से निचोड़ करके निकाल लेंगे और छेने को हाथों के हथेलियों से अच्छी से रगड़ेंगे और इसे हम अच्छी तरह से मिलाएँगे ताकि ये और सॉफ्ट हो जाए। और दूसरी तरफ़ हम चाशनी तैयार करेंगे। इसके लिए हमने एक बड़ा बर्तन में चार गिलास पानी लिया है और एक गिलास चीनी लिया है और कुछ इलायची के दाने इसमें हम डाले हैं। हम चाशनी थोड़ा पतला ही रखेंगे। अब हम छेने को लोई में तैयार करेंगे। हमने सारे लोइयाँ तैयार कर लिए हैं। लोइया में एक ज़रा भी क्रैक नहीं है। और उबलते हुए चाशनी में हम डाल देंगे सारे लोई को। हमने बड़ा बर्तन लिया है। बड़े बर्तन में ये अच्छी तरह से पकेंगे और हम 10 मिनट के लिए ढक देंगे। देखिए 10 मिनट के बाद रसगुल्ले कितने बड़े बड़े साइज़ में हो गए हैं। अब इसे हम निकाल करके ठंडे पानी में डाल देंगे पाँच मिनट के लिए, ताकि रसगुल्ले और सॉफ्ट बन सके। एकदम स्पॉन्जी और सॉफ्ट बन गए हैं रसगुल्ले। अब इसे हम ठंडा पानी से उठा करके फिर दोबारा हम वही चाशनी में डाल देंगे। एकदम रसगुल्ले बिल्कुल रेडी हैं। बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है रसगुल्ला। आप सभी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही अच्छे बन के रेडी हुए थे रसगुल्ले। ऐसे ही रेसिपी की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.